गिट्टी खदान क्षेत्र के दाबा क्षेत्र में एक युवक अपने करीबी दोस्त के घर उसे एयरगन छर्रे वाली बंदूक दिखाने ले गया। दोस्त ने उसे चलाने की कोशिश की, लेकिन वह चल नहीं रही थी। एयरगन पहले से ही छर्रा फंसा हुआ था। जैसे ही उसने एयरगन का ट्रिगर दबाया तो अंदर फंसा छर्रा सामने खड़े दोस्त की आंख में जा घुसा, जिससे उसकी मौत हुई है। मृतक का नाम लोकेश गजभिये, उम्र बयालीस साल, दाभा चौक निवासी है। पुलिस ने मृतक लोकेश गजभिये के करीबी मित्र पंकज वानी, उम्र 40, दाभा चौक निवासी के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार किया। मिली जानकारी के अनुसार दोपहर के करीब तीन बजे लोकेश के यहाँ उसका दोस्त पंकज वानी उसके घर एयरगन लेकर गया। यह दोनों बचपन के दोस्त थे। लोकेश मजदूरी करता था, पंकज किसी कंपनी में सीनियर एग्जीक्यूटिव के पद पर कार्यरत है। पंकज जब एयरगन के बारे में लोकेश को समझा रहा था, तब लोकेश ने उससे कहा कि यह चलती कैसी है। पंकज लोकेश को घर के बाहर लेकर गया और एयरगन चलाई, लेकिन एयरगन नहीं चली थी। वह गन में छर्रे डालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन गन में पहले से छर्रा फंस गया था। एयरगन बिगड़ तो नहीं गई, कहते हुए पंकज ने मजाक में दोस्त की ओर एयरगन कर उसका ट्रिगर दबा दिया। अंदर फंसा छर्रा लोकेश के बाईं आंख में जा घुसा। लोकेश के आंख से खून की धार निकल पड़ी, वह नीचे गिर गया। पंकज अन्य लोगों की मदद से लोकेश को उपचार के लिए अस्पताल ले गया। इस दौरान पंकज ने पुलिस को फोन पर जानकारी दी, लेकिन अस्पताल पहुंचने से पूर्व ही लोकेश की मौत हो गई। गिट्टी खदान पुलिस ने गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज किया है। पुलिस ने पंकज को गिरफ्तार कर लिया है। BCN news के लिए क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।